पेश है गाजियाबाद और नड़ा की समस्याओं पर आधारित मास्को मीडिया नियूज टीम की एक स्पेशल रिपोर्ट हाकिम बदलता है तो हुक मदल जाता है उत्तर प्रदेश में मायावती की सरकार गई अखिलेश की सरकार आई इस बीच सब कुछ बदल गया लेकिन नहीं बदला तो कौशामभी बसड़ा कौशामभी बसड़ा ठीक आनंद विहार के पास है देखने में लगता है कि ये दिल्ली का है लेकिन ये उत्तर प्रदेश में आता है आनन्द विहार बसड़ा हाइटेंग माना जाता है लेकिन इसके विप्रीत जो कौशाम्भी का बसड़ा है इसकी खराब हालत देख कर लगता है कि हम पिछली सदी में वापस आ गए है देखिए इस पर हमारे सम्वादाता त्रवेश शर्मा की ये रिपोर्ट ये है आनन्द विहार बसड़ा इसके पास है पैसिफिक मौल और उत्तर प्रदेश का रोडवेश बसड़ा इन तीनों में रोडवेश बसड़ा बिलकुल अलग है अलग क्यों है इसके बहुत सारे कारण हो सकते हैं जिसमें से एक कारण यह भी हो सकता है कि ये उत्तर प्रदेश सरकार के तहत आता है चलिए आपको दिखाते हैं कि वास्तव में इस बसड़े की हालत क्या है हिचकोले खाते वहनों की इन तस्वीरों से ये अंदाजा सहज ही लगाया जा सकता है कि इन सड़कों पर बने ये गढ़े लोगों के लिए कितनी बड़ी मुसीबत बन चुके हैं रोजाना किसी ना किसी का इन गढ़ों में गिरना आम बाद बन गई है यहाँ पर मेट्रो स्टेशन और मॉल होने के बावजूद खराब पड़ी इन सडकों पर किसी का ध्यान नहीं जाता यहाँ के लोगों ने इस समस्या को नगरनिगम और प्रशाशन के सामने कई बार रखा पर सडकों की मरमत करने के नाम पर नगरनिगम और प्रशाशन दोनों ही कुम्ब करने निद्रा में सो रहे हैं हर बार की तरह प्रशाशन की इस लापरवाही का नुकसान आम जनता को उठाना पड़ रहा है यूपी बॉर्डर के शुरू होते ही सडकों का ये हाल विकास का गुंगान करने वाली उत्तर प्रदेश सरकार की पोल खोल रहा है अब देखने वाली बात ये है कि इन मुद्दों को लेकर सरकार कब सचित होगी एक तस्वीर ये भी है हाई टेक आनंद विहार बसड़े की दगमगाती हुई बसों की ये तस्वीरे अपने आप में सडकों की धुर्दशा बया करती है सडकों पर बने घड़े लोगों के लिए परेशानी का सबब बन चुके है इस समस्या को प्रशासन के सामने कई बार रखा गया है पर उनके कान पर जू तक नहीं रहेंगती अब सवाल ये है कि समस्या का समादान कौन करेगा केमरा में शशांग्रेश के साथ मैं त्रिमेश शर्मा मास्कू मीडिया गाजिया बाद लिकिन यही ट्राफिक सिंग्नल अगर काम करना बंद कर दें तो जड़ा सोचिय आम जंदा को कितनी परशानियों का सामना करना पड़ सकता है नर्डा सक्टर 55 पर बने ट्राफिक सिगनल काम नहीं करते पर वह अंचालक नियमों की अंदेखी करते हुए अंधा दुन काड़ी चलाते नजर आते हैं हाला कि इस रेट लाइट से चंद मीटर की दूरी पर पांथ सितारा होटल पार्क प्लाजा है आम आदमी की हिफाज़त के लिए ना सही कम से कम इस होटल की वज़े से तो पुलिस कर्मी को तैनात होना चाहिए देखिए इस पर हमारे समाधा था रजशर्मय की एक रिपोर्ट नर्डा के पौश इलाके और पांस सितारा होटल के सामने बने मेन रोड पर ट्रेफिक लाइट का होना या ना होना बराबर है और अगर ट्रेफिक लाइट कभी काम करती भी है तो भी वाहन चालक नियमों का उलंगन करते हुए अंधा दुंद गाड़ी दोडाते देखे जा सकते हैं पाक प्लाजा के सामने की इस मुख्य रोड पर प्रशाशन की लापरवाही किसी बड़ी दुरगटना को बुलावा दे रही है वाहन चालकों की इस मनमानी के कारण राहगीरों का चलना भी मुश्किल हो गया है नौलडा सेक्टर पचपन के सामने की में रोड पर ट्रैफिक लाइट का बंद रहना और पुलिस कर्मी की गयर मौजूदगी प्रशाशन की बड़ी चूक का उधारन है वाहन चालकों का ट्रैफिक को तोड़ कर तेज रफतार से गाड़ी दोड़ाने का खमियाजा साइकिल चालक और पैदल चलने वाले राहगीरों को भुगतना पड़ता है जब नौलडा के पौश इलाके में लापर वाही का ये आलम देखा जा सकता है तो आप इसका अंदाजा तो लगा ही सकते हैं कि नौलडा के बाकी इलाके कितने शुरक्षित होंगे कहा जाता है कि नौलडा को एक विदेशी शहर की तरज़ पर पसाया गया है लेकिन नौलडा सक्टर 10 की सडकों की ये अहालत इस बात को सोचने पर मजबूर कर देगी कि आखिर इस बात में कोई सच्चाई भी है यहाँ पर भिखरे हुए पत्थर अब आने जाने वाले लोगों के लिए परिशानी का कारण बने हुए हैं ऐसा लगता है कि ये ना ये सडके बनेंगी और ना ये पत्तर हटेंगे पेश है हमारे सम्मादाता कुमार संभव की ये विशेश रिपोर्ट यहाँ पर रह रहे लोगों ने इस समस्या को नगर निगम के सामने कई बार रखा पर नगर निगम और प्रशाशन की सुस्ती के सामने लोगों की तमाम कोशिशे नाकाम रही ये जो जितना भी अब हो रहा है साड़े चार पांच महिने चे पुरे सेक्टर दसकी प्रशाशन ने इस सड़क पर पत्थर तो फैला दिये लेकिन इसका निर्मान करना भूल गया अब यही पत्थर जब गाड़ी के टायरों के नीचे आते हैं तो बंदूग से निकली गोली की तरह छूटते हैं और लोगों को चोट पहुँचाते हैं बारिश के वक्त यहां हाथ से भी होते हैं तथा उनके होने की आशंका भी बनी रहती है सड़क निर्मान के लिए प्रशाशन द्वारा, रोडी, पत्थर तथा अन्य सामान लाया तो गया लेकिन ये पत्थर बता रहे हैं कि शायद प्रशाशन से इनका कोई वास्ता नहीं है जब सरकार का काम जनता करने लगे तो यहाँ पर बड़ा सवाल यह उड़ता है कि सरकार क्या कर रही है कुछ यही हालात गाजियाबाद में नेशनल हाईवे 24 के नीचे बने एक अंडर पास का है जहाँ पुलिस का काम एक समास सेवी कर रहा है हमारी समाधा था पारोमिता बलोदी ने यहाँ के हालात का जायदा लिया और लोगों से इस समसा के बारे में जानने की कोशिश की नेशनल हाईवे 24 के नीचे बने इस अंडर पास पर सुबह और शाम के वक्त गाडियों की लंबी कतार देखने को मिलती है यहाँ पर जाम को नियंतरित करने के लिए कोई भी पुलिस कर्मी मौजूद नहीं होता जिसके कारण लोगों को बहुत सी परिशानियों का सामना करना पड़ता है अंडर पास सकरा होने के कारण ना सिर्फ गाड़ी चलाने वालों को बलकि यहाँ पर पैदल चलने वालों को भी काफी मुसीबते उठाने पड़ती है अंडर पास पर रोजाना लगने वाले इस जाम को एक समाच सेवी नियंतरित करता है पिछले आठ नौ साल से ये समाच सेवी पुलिस कर्मी की गैर हाजिरी में यहाँ पर ट्रेफिक को संभालता है देखने वाली बात यह है कि समाच सेवी के यहाँ पर आने से ट्रेफिक जाम की समस्या पर काफी हद तक काबू पाया जा सका है समाज सेवी का इस तरह आगे भढ़कर ट्रैफिक को नियंतरित करने का काम करना अपने आप में प्रशाशन पर कई तरह के सवाल खड़े कर रहा है गाजियाबाद के इस बीजी रूट पर ट्रैफिक पुलीस का इद का चांद होना पुलीस प्रशाशन की कारी शैली पर प्रशन चिन्द खड़ा करता है यह है नैशनल हाईवे 24 के नीचे का एक अंडपास जो की इंदरपूरम को नौड़ा से जोड़ता है यहां की हालत क्या है सहज ही देखा जा सकता है यहां ट्राफिक पुलीस का कोई भी कर्मी मौजूद नहीं होता जिसके कारण यहां सुबह शाम के वक्त गाड़ियों की लंबी कतार लग जाती है यहां ट्राफिक को कंट्रूल करने के नाम पर एक समाच से भी रोज सुबह यहां खड़ा होता है आखिर कब तक इंजे से समाच से भी आगे बढ़ कर इस तरह पुलिस का कार्य करते रहेंगे कैमरमेन शशांग वर्मा के साथ मैं पारमिता बलोदी मासको मीडिया गाजियाबाद कॉलेज को विद्या का मंदिर माना जाता है अगर उसी कॉलेज के सामने कोड़े कचरे का धेर लगा हो तो वहाँ पढ़ने वाले छात्रों की मनोस्थिती क्या होगी समझा जा सकता है यह सब है नौड़ा के सेक्टर 62 स्थित JSS College के सामने का हाल जिसे हमारे समाधाता शशांग वर्मा ने कैमरे में कैद किया नौईडा के विख्याद JSS कॉलेज के सामने की खाली पड़ी जमीन अब कूडे के धेर में तब्दील होती जा रही है हालात यह हो गए हैं कि कूडे की फैलती बद्बू के कारण अब लोगों ने यहां से निकलना भी बंद कर दिया है दिन बदिन बढ़ता यह कूड़ा अब सडकों पर भी आने लगा है अब आलम यह है कि यहां पर रह रहे लोगों के लिए यह कूड़ा बिमारी पैदा कर रहा है जिसके चलते यहां पर महमारी का खत्रा बना हुआ है सेक्टर बासट की ये जमीन कूडा डालने के लिए अधिकृत नहीं है फिर भी यहाँ पर रोजाना अवैद रूप से भारी मात्रा में कूडा डाला जा रहा है रोजाना बढ़ते कूडे के कारण परियावरण भी दूशित हो रहा है कॉलेज प्रशाशन ने इस समस्या को खत्म करने के लिए कई बार पहल की लेकिन बताया जा रहा है कि नगर निगब ने इस समस्या के समाधान के लिए कोई भी सकरियता नहीं दिखाई है बहुत प्रॉब्लम्स होती है जैसे कि इस कूडे की वैसे गंदी समेल है अनहाईजिनिक है मतलब सड़कों के किनारे आप देखें स्ट्रीट फूर्ट लगा रहता है तो उसे साब से भी अनहाईजिनिक है खाने के चीज़ें उसके साइड में होती है जब भी हवावा चलती है तो यह सब चीज़ें उड़के मतलब फूर्ड हूड में आ जाती है और जब भी आदी बांदी आती है तो जितनी भी गंदीगी है मच्छर वच्छर सब बनते रहते हैं तो इस तरह से बहुत अनहाईजिनिक है बहुत रहती है प्रशाथन को इसके लिए कदम उठाना चीए बिकाज हम लोग जो हमारे पेरेंट्स लोग हैं जो भी जॉब वरकर से अच्छा खासा इंकम टेक्स पर करते हैं इन सब चीज़ों के लिए तो यह प्रशाथन की जिम्मेदारी बनती है कूडा करकर जो भी है इसका प्रॉपर मेंटेनेंस गिया जाए कुछ भी नहीं हुआ आप देख सकते हो दर पूरी हालत कितना कूडा और कितना धेर पड़ा हुआ उदर साइड में अगर कोई एक्शन लिया होता तो एक अपका कम हो गया होता और कम होनी के वज़ाए रोज करों सिर्फ बढ़ रहा है श्री विनायक मंदिर के सामने का ये द्रिश ग्रीन नोयडा, क्लीन नोयडा अभियान को सवालों के घेरे में लाकर के खड़ा कर देता है नोयडा में खाली पड़ी जगा अब कूडे के धेर से भरती जा रही है कुछ यही हाल नोयडा सेक्टर 62 में बने जेसेस कॉलिच और उसी के अंदर बने श्री विनायक मंदिर के सामने का है जहां कूडे का धेर सडक पर आ गया है और इसी की बदबू की वज़ा से लोगों का आना जाना मुश्किल हो गया है मल्टी नैशनल कंपनीज के सामने बनी इस रोड पर कोई चलना तक पसंद नहीं करता देखने वाली बात यह होगी कि कॉलिज प्रसाशन और नॉइडा अथॉरिटी इस समस्या को लेकर कितना गंभीर है कैमरामेन शशांग वैश के साथ शशांग वर्मा, मासको मीडिया, नॉइडा नॉडा में अतिकर्मन दिन बादिन अपने पाउं पसारने में लगा है जिसकी वज़े से विकास की बड़ती रप्तार पर ब्रेक लग गया है लोग अपनी दुकानों को सड़कों तक लेया हैं जिसके कारण लोगों को ट्राफिक जैम की समस्य से जूजना पड़ता है ये इस्थि सुभे से शाम यानि हमेशा बनी रहती है हमारे सम्वादादा ने पूरे इस्थि की परताल की पेश इस पर हमारे सम्वादादा नवी शर्मा की विशेश रिपोर्ट ये सडक नर्डा की सबसे व्यस्त रहने वाली सडकों में से एक है जो लोगों को 12-25 से सेक्टर 15 मेट्रो स्टेशन तक पहुचाती है यहाँ दिन भर वाहन चलते नजर आते हैं पर अब ये सडक भी अतिक्रमन के कारण छोटी हो गई है यहाँ की दुकानदारों ने सडक तक अपनी दुकाने निकाल रखी है सडक वनवे होने से यहाँ अक्सर वाहन जाम में फसे रहते हैं उनका 15 मिनिट का सफर आदे गंटे में भी पूरा नहीं हो पाता सालों से ये दुकाने रोड पर ही सजी हुई है जो लोगों की परिशानी बढ़ा रही है चोटी से दिख रही इस अतिक्रम समस्या ने यहाँ पर दुरगटना का खत्रा भी बढ़ा दिया है यहाँ रोजाना लगने वाले जाम को संभालने के लिए पुलिस प्रशाशन ने कोई भी पुलिस कर्मी मुस्तैद नहीं किया है ऐसा लगता है कि नगर निगम को किसी बड़े हाथसे का इंतिजार है तब जाकर नगर निगम हरकत में आएगा परेशानी तो यही है जाना जाने में दिक्कत होती है समस्या है तो समाधान भी है लेकिन लगता है इस समस्या का शायद कोई समाधान ही नहीं है स्थानिय लोगों की मुस्तैदी की वज़े से प्रशाशन सक्रिय होता तो है लेकिन कोई काम आगे नहीं बढ़ पाता और नतीजा वही ट्रैफिक जाम सेक्टर 15 की ओर जा रही इस सरक पर जब आप वहन चलाना शुरू करेंगे तो महज कुछ मीटर की दूरी तैक करते ही आपके वहन की रफ्तार धीमी पढ़ने लगेगी जिसकी वज़े यहाँ पर भरता अतिक्रमन है अतिक्रमन की वज़े से यहाँ पर सुबह से लेकर शाम तक वहन चीटी की तरह रेंगते नजर आते हैं अब सवाल यह है कि नर्डा अथारिटी इस अतिक्रमन समस्या से कब तक मूफेरती रहेगी कैमरामेन शशांक वर्मा के साथ मैं नवीन शर्मा, मासको मीडिया नर्डा यह थी नर्डा और गाजियाबाद की समस्याओं पर अधारित हमारी स्पेशल रिपोर्ट अगले हफते फिर हाजिर होंगे नई समस्याओं के साथ तब तक की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहेए मासको मीडिया न्यूज नमस्कार अगले हमारी स्पेशल रिपोर्ट